राज कपूर से रिश्ता टूटने के 24 साल बाद जब उनकी पत्नी से हुआ nargis का सामना, सुनील दत्त से शादी के बाद कपूर फैमिली के साथ सारे रिश्ते तोड़ चुकी थी nargis. 24 साल बाद जब ये बुलावा आया तो कुछ ऐसी थी हालत। फिल्म इंडस्ट्री में किसी प्रोजेक्ट के चलते कई बार एक्टर्स और पूरी टीम महीनों साथ बिताते हैं। ऐसे में किसी के बीच की बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग होना या अट्रैक्शन होना आम बात है, खासतौर से जब दो सितारे 18 फिल्मों में एक साथ काम करते हैं, जैसा कि दिग्गज एक्टर राज कपूर और nargis के साथ हुआ था। बरसात, श्री 420, आवारा और जागते रहो जैसे कई जबरदस्त प्रोजेक्ट्स पर साथ काम करते हुए दोनों करीब आए। उनका रिश्ता विवादों से अछूता नहीं रहा क्योंकि राज कपूर शादीशुदा और बच्चों के पिता भी थे, जबकि nargis सिंगल थीं और अपने आप में सुपरस्टार बन रही थीं। बाद में nargis ने एक अपने कोस्टार सुनील दत्त से शादी की और दोबारा राज कपूर की किसी दूसरी फिल्म में काम नहीं किया। लेकिन उनके रिश्ते की अफवाहों ने दोनों परिवारों के बीच दरार पैदा कर दी और nargis कभी भी कपूर की रखी गई किसी भी पार्टी में शामिल नहीं हुई। ये सब करीब 24 साल तक चलता रहा, लेकिन आखिरकार यह कोल्ड वाइब तब खत्म हुई जब nargis को राज कपूर के बेटे ऋषि कपूर और नीतू कपूर की शादी में शामिल होने के लिए इनवाइट किया गया। nargis अपने पति सुनील के साथ इस शादी में शामिल हुई। अपने किताब खुल्लम खुल्ला में ऋषि कपूर ने बताया कि कैसे nargis शादी में शामिल होने से घबरा रही थी, लेकिन राज कपूर की पत्नी कृष्णा ने उन्हें कंफर्टेबल और welcome महसूस कराया, ताकि एक पल को भी nargis को ऐसा ना लगे कि उनका वहां आना किसी को पसंद नहीं आया। उन्होंने लिखा, 1956 में जागते रहो पूरी करने के बाद nargis जी ने आर के स्टूडियो में कदम नहीं रखा था। हालांकि उस दिन वह शादी में शामिल होने के लिए सुनील दत्त के साथ आई थीं। वह 24 साल बाद कपूर के किसी प्रोग्राम में शामिल होने को लेकर बहुत घबराई हुई थी।